जय हिंद फ्रेंड्स, आज की वीडियो में दोस्तों हम आप सबके लिए लाए हैं best study time table. जैसा कि आप सबका बहुत ही कमेंट आ रहा था, सर हमें बताइए 2023 कितना दोस्तों 2023 का board exam हमको देना है, इसकी अच्छे से तैयारी प्रिपरेशन करना है, हम 95% प्लस नंबर चाहते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, बहुत बच्चों का कमेंट आया जिसके लिए हम अब स्पेशल वीडियो बनाकर लेकर आए हैं उन सभी बच्चों के लिए जिनका यह बहुत ही कमेंट आया, क्योंकि आप सब दोस्तों बिल्कुल हमारे बहुत ही करीबी और बहुत ही प्यारे प्यारे बच्चे हैं जो हमारे साथ लगातार बने हुए हैं, अच्छे से पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं। तो दोस्तों आप सब बिल्कुल इस time table को यदि फॉलो करते हो दोस्तों तो आपको हम 95% प्लस नंबर दिलाने की दोस्तों गारंटी लेते हैं, आप सबका आएगा 100% दोस्तों, ठीक है। और हाँ दोस्तों, यदि दोस्तों आप लोग ये दोस्तों आप लोग हमारे चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे दोस्तों हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और एक बड़ा सा लाइक देके अपना प्यार जरूर दिखाइएगा जब वीडियो में मजा आए तो, ठीक है दोस्तों। तो आइए दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं पूरे एक एक पॉइंट पे। दोस्तों best time table क्या है, best study time table क्या है दोस्तों फॉर board exam, ठीक है। तो दोस्तों हम आपको बताएंगे। सबसे पहले दोस्तों हम आप सबको बता दें कि 24 our total time कितना होता है, टोटल टोटल टाइम दोस्तों आप सबका कितना होता है, 24 आवर होता है, जिसमें दोस्तों हम लोग क्या करते हैं 6 टू 7, कितना दोस्तों 6 टू 7 दोस्तों आवर हम लोग क्या करते हैं दोस्तों स्लीप करते हैं, ठीक है। 6 टू 7 आवर दोस्तों हम लोग क्या करते हैं स्लीप करते हैं। अब दोस्तों स्लीप करने के बाद यानी दोस्तों आपका 24 में से 6 निकाल देंगे तो कितना बचेगा, तो आपका दोस्तों 18 आवर बचेगा, ठीक है। कितना बचेगा, 18 आवर। उसके बाद दोस्तों आप सबको बता दूं 18 आवर्स में दोस्तों आप सबको क्या करना है, किस तरह से पढ़ना है, कितना टाइम कहां स्पेंड करना है दोस्तों हम यही बताएंगे इस वीडियो में, ठीक है। देखिए मेरे प्यारे बच्चों, आप सबको हम थोड़ा सा बता दें। अब दोस्तों यहाँ पे देखिएगा, हम आपको 18 आवर में से ज्यादा नहीं दोस्तों, हम केवल बात करेंगे सेल्फ स्टडी का दोस्तों केवल 6 आवर के लिए। कितना दोस्तों, 6 ही आवर के लिए, HOUR। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, 6 आवर हमको दीजिए, आप सबका दोस्तों हम 90 प्लस 95 प्लस नंबर दिलाने का दोस्तों गारंटी लेते हैं। देखिए मेरे प्यारे बच्चों, आपके पास आपका board exam, जैसे कि आप सब जानते हैं 2023 का बहुत दूर नहीं रहा, बहुत ही अब दोस्तों करीब आता जा रहा है। तो दोस्तों आप सब 6 आवर देंगे तो आपका 95% प्लस ही आएगा। तो देखो दोस्तों, अब आप कह रहे हैं 6 our sir बहुत ज्यादा होता है। मेरे प्यारे बच्चों, दो आवर, दो आवर में आप लोग टॉप नहीं कर पाओगे, 2 आवर में, क्योंकि आप सबके साथ जो बच्चे हैं वो भी तो बहुत मेहनत कर रहे हैं, तो आप सबको उनको बीट करना है। दोस्तों आप सबको एक नई, एक अच्छी रणनीति के साथ, एक सही गाइडेंस के साथ दोस्तों आप सबको आगे बढ़ना है। तो दोस्तों वह प्लेटफॉर्म आपका Examroad है, जैसा कि दोस्तों लगातार आप सबके साथ हम मेहनत कर रहा है, आप सब बिल्कुल सपोर्ट भी कर रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह करते रहिएगा, बस अपना दोस्तों ख्याल अच्छे से रखिएगा और लगातार मेहनत करिएगा। जिस time table की दोस्तों हम बता रहे हैं उसी time table पर लगातार मेहनत करिएगा, कंटिन्यूटी जरूर बना के रखिएगा, क्योंकि दोस्तों कुछ बच्चे कुछ टाइम तक तो फॉलो करते हैं, उसके बाद दोस्तों वो क्या करते हैं, बस 2-4 दिन करें उसके बाद भी आराम से बैठ जाएंगे, कोई इस पे फोकस ही नहीं। तो दोस्तों यह सब गलत तरीका है, आपको हर दिन दोस्तों मेहनत करना है इसी time table का अकॉर्डिंग, ठीक है। तो आइए दोस्तों हम शुरू करते हैं।
एक एक पॉइंट पे हम आप सबको बताएंगे मेरे प्यारे बच्चों। देखिए अब दोस्तों फिजिक्स हुआ, केमिस्ट्री हुआ, मैथ या बायोलॉजी हुआ, कोई बच्चा मैथ से है कोई बायोलॉजी से है, हिंदी और इंग्लिश हुआ, ठीक है। अब देखो दोस्तों जो जिन बच्चों का सोशल साइंस है वो अलग अपना कर लेंगे, क्योंकि उन सब के लिए कोई दिक्कत नहीं है। सोशल साइंस हो या दोस्तों होम साइंस हो या आर्ट हो, वो सब बच्चों का अलग से है दोस्तों, आप सब उसको मैनेज कर लेंगे, क्योंकि दोस्तों आपका जब 18 में से 6 निकालेंगे दोस्तों कितना बचेगा टोटल दोस्तों आपको 12 आवर और बच जाएगा। तो दोस्तों 12 आवर उन सभी बच्चों के लिए हम बता दें जो अच्छे पढ़ने वाले हैं, 12 आवर में भी पढ़ाई कर लेंगे, ये जो नहीं पढ़ रहे हैं दोस्तों तो उनके लिए बहुत जरूरी भी नहीं है, नॉर्मल अच्छे से जितना पढ़ लिए 6 आवर बहुत होता है। अब दोस्तों हम आप सबको बताएंगे किस तरह से आपको पढ़ना है। मेरे प्यारे बच्चों आप सबको जैसे फिजिक्स हुआ, इसके लिए दोस्तों कितने आवर चाहिए, तो आप सबको बता दूं 1 आवर चाहिए, 1 घंटे आपको पर डे देना है। केमिस्ट्री का भी दोस्तों 1 घंटे देना है, इससे ज्यादा देने की कोई विशेष जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि दोस्तों हम आपको आगे बताते हैं। अब देखिए मैथ हो या बायोलॉजी हो दोस्तों, इसको आपको देखो कोई संदेह नहीं होना चाहिए, 2 आवर देना ही पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों यह जो मैथ होता है, मैथ होता है उसी पे दोस्तों फिजिक्स डिपेंड होता है, उसी पे केमिस्ट्री। यानी दोस्तों मैथ का जो न्यूमेरिकल पार्ट है दोस्तों, मैथ दोस्तों जो फिजिक्स का न्यूमेरिकल पार्ट हो या केमिस्ट्री का न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल पार्ट हो, मैथ क्या करता है दोस्तों उसको कंप्लीट कर देता है। यानी दोस्तों इन दोनों में मैथ का रोल होता है, इसलिए दोस्तों मैथ को 2 आवर देंगे तो दोस्तों इनका आधा आधा आवर बचा देगा। एक एक आवर में दोस्तों आप लोग थ्योरेटिकल कंप्लीट करेंगे, आधा आवर तो दोस्तों ये अपने से कंप्लीट करा ही देगा, तो आप सिर्फ इसके लिए टेंशन ना लीजिए, ठीक है। हिंदी का दोस्तों क्या होगा, 1 आवर देंगे। इसी तरह दोस्तों इंग्लिश का भी 1 आवर में काम हो जाएगा। यानी दोस्तों आप सबको total 1 1 1 1 4 2 6 our आपको देना है। टोटल कितना दोस्तों, 6 आवर देना है। अब मेरे प्यारे बच्चों आप सबको हम बता दें कि आप सबका, आप सबका दोस्तों जो 6 आवर है वह कब और किस तरह से पढ़ना है। देखिए बहुत बच्चे कोचिंग कर रहे हैं, बहुत बच्चे स्कूल जा रहे हैं ऑफलाइन, है ना, तो आप सबको हम बताएंगे ऐसा time table दोस्तों जो आपके बिल्कुल कोचिंग से कोई भी दोस्तों मैच नहीं करेगा, कोई भी नहीं लड़ेगा, एक भी time table हमारा, और दोस्तों एक भी टाइम हमारा दोस्तों स्कूल से नहीं लड़ेगा जो स्कूल का टाइमिंग है। देखिए मेरे पास जो हम बहुत सोच समझ के आप सबके लिए लाए हैं, बस अच्छे से इसको फॉलो करिएगा, बस आप सबसे बस यही विनम्र निवेदन है। अब देखिए मेरे प्यारे बच्चों आप सबको हम बता दें कि आपका दोस्तों मॉर्निंग का जो टाइम होता है, क्या मॉर्निंग फिजिक्स जो है दोस्तों मॉर्निंग में दोस्तों आपका four A M, four A M से दोस्तों आपका फाइव ए एम तक, ध्यान दीजिएगा फोर ए एम से फाइव ए एम तक दोस्तों आप सब अच्छे से पढ़ लेंगे तो आप four A M to five A M दोस्तों आप सब फोर ए एम से फाइव ए एम तक आप लोग अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपका फिजिक्स तो यहाँ कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको रेस्ट कम नहीं कर, मतलब बिल्कुल रेस्ट नहीं करना है, आपको रेस्ट बिल्कुल नहीं करना है। उस पर दोस्तों five A M to five A M to आपका दोस्तों सिक्स ए एम तक ये दोस्तों आपको लगातार लगातार दोस्तों ये 2 घंटे आपको पढ़ना है। इसमें आप सबको बिल्कुल कोताही नहीं करनी है। ये 2 घंटे आप लगातार पढ़ेंगे, क्योंकि दोस्तों एक बार आप 10 मिनट 15 मिनट के लिए रुकेंगे दोस्तों तो आपका आधे घंटे निकल जाएगा, कब पता भी नहीं चलता, क्योंकि दोस्तों ऐसा हो जाता है। तो आप सब दोस्तों यहाँ पे लगातार 2 घंटे आराम से पढ़ सकते हैं, आप लोग पढ़िएगा। उसके बाद, उसके बाद दोस्तों हम आप सबको बता दें मैथ हो या बायोलॉजी हो, इसके लिए दोस्तों आपको मॉर्निंग टाइम में नहीं पढ़ना है, क्योंकि दोस्तों मैथ सॉल्व करना होता है, बायोलॉजी पे दोस्तों देखिए दो घंटे का समय देना होता है, सुबह टाइम में आपको मिलेगा नहीं, इसलिए दोस्तों आपको मैथ और बायोलॉजी बिल्कुल वहां पे फोकस नहीं करना है। अब दोस्तों हिंदी की बात करें इंग्लिश, लेकिन दोस्तों आप सबको बता दूं कि आपको अब इंग्लिश पढ़ना है, क्योंकि दोस्तों मॉर्निंग टाइम होता है, माइंड एकदम फ्रेश होता है। तो आप लोग इंग्लिश में दोस्तों क्या करेंगे, बिल्कुल इंग्लिश में दोस्तों वन आवर आप पढ़ेंगे। कब दोस्तों, अब यहाँ पे दोस्तों सिक्स ए एम में खाली होंगे दोस्तों, तो सिक्स फिफ्टीन यानी दोस्तों आपका छह बज के पंद्रह मिनट पे आप बैठेंगे, यानी दोस्तों पंद्रह मिनट का रेस्ट करके उसके बाद आपको बैठना है। सिक्स फिफ्टीन ए एम टू दोस्तों आपका सेवन फिफ्टीन ए एम तक ये दोस्तों आपको लगातार इतना पढ़ लेना है। अब मेरे प्यारे बच्चों आप सबको हम बता दें, इतना time table आपका मॉर्निंग हुआ। उसके बाद दोस्तों आपका लगभग एट टू दोस्तों एट या एट थर्टी से दोस्तों आप सबका स्कूल रहता है, जैसा कि अभी जहां तक देखा जा रहा है मोस्टली सभी स्कूल ऐसे ही हैं, टाइमिंग यही है कि एट या एट थर्टी से। तो आप सब दोस्तों इसके बाद बस रेडी होना है, फ्रेश होना है, जिस तरह से दोस्तों नहा धो के अपना खाना पीना खा पी के निकल जाना है स्कूल, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको दो बजे तक आएंगे, उसके बाद दोस्तों अपना जो भी खेलना है, कूदना है, मौज करना है, करिएगा दबा के, ठीक है। उसके बाद आपको दोस्तों शाम को पुनः छह बजे, ध्यान दीजिएगा सिक्स पी एम पे, कब दोस्तों सिक्स पी एम पे दोस्तों बैठ जाना है पढ़ना। क्या ये मैथ होगा तो मैथ पढ़िएगा जो आपका सब्जेक्ट होगा, या बायोलॉजी होगा तो बायोलॉजी पढ़िएगा, बायोलॉजी वाले बायोलॉजी पढ़ेंगे, मैथ वाले मैथ पढ़ेंगे। सिक्स पी एम टू, ध्यान दीजिएगा, six P M to eight P M, six P M to दोस्तों एट पी एम आपको यह पढ़ना है। उसके बाद मेरे प्यारे बच्चों आप सब क्या करेंगे, उसके बाद आप सबको हम बता दें, अब सिक्स टू एट पढ़ लेंगे, उसके बाद दोस्तों पंद्रह मिनट का रेस्ट करिएगा, ज्यादा नहीं पंद्रह मिनट का। उसके बाद दोस्तों एट फिफ्टीन पे आप लोग बैठ जाइएगा पीएम में हिंदी के लिए, और दोस्तों आप सब नाइन फिफ्टीन पे दोस्तों उठ जाइएगा, यानी दोस्तों आपको नौ पीएम तक पढ़ना है। इससे ज्यादा दोस्तों आप सबको पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। यदि दोस्तों आप सब इससे ज्यादा भी पढ़ रहे हैं तो वो बहुत ही अच्छी बात है दोस्तों, लेकिन पढ़ने की विशेष जरूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों इतना यदि आप लोग फॉलो कर लेते हो तो दोस्तों हम आप सबको बता रहे हैं अभी चार से पांच महीने, चार से पांच महीने हैं दोस्तों, आप सबको दोस्तों बिल्कुल सिक्स आवर पढ़ेंगे दोस्तों, तो यदि पांच महीने का देखा जाए दोस्तों तीस डे पर मंथ के हिसाब से दोस्तों, तो आपका पांच महीने में दोस्तों वन वन हंड्रेड फिफ्टी डे होता है, और दोस्तों सिक्स का मल्टीप्लाई कर देंगे वन हंड्रेड सिक्सटी में दोस्तों, तो दोस्तों लगभग दोस्तों नौ सौ आवर हो जाएगा। कितना, नाइन हंड्रेड आवर, ठीक है। नाइन हंड्रेड आवर में दोस्तों आप सब समझ पा रहे हो, आप सब समझ पा रहे हो दोस्तों, अरे पूछो मत। नाइन आवर में दोस्तों आप सब बिल्कुल अच्छे से अच्छा मेरिट दोस्तों ला सकते हो, अच्छे से अच्छे दोस्तों आप लोग गेन करके मार्क्स अच्छा अच्छा दोस्तों कहीं भी दोस्तों देखेंगे आपका दोस्तों एकदम पीक पे होगा। आप अपना दोस्तों जो मेरिट आपका दोस्तों परसेंटेज आएगा वो दोस्तों मेरिट में कहीं भी दोस्तों कंपटीशन में आप लगाएंगे तो सबसे पीक पे होगा, यानी दोस्तों सबसे आगे होगा, इतना दबा के आएगा परसेंटेज। आप सब दोस्तों भरोसा नहीं करेंगे। नौ सौ घंटे वो दोस्तों बहुत होता है, ठीक है।
900 दोस्तों आवर क्या होता है, बहुत होता है। तो दोस्तों आप सब इसको ध्यान दीजिएगा। यह दोस्तों जो स्ट्रेटेजी बताए हैं वो बहुत ही दोस्तों कमाल की है, आप सब इसी को फॉलो करिएगा दोस्तों। इसको आप लोग 3 से 4 स्टार दे सकते हैं, यह दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हम दोस्तों इसको 5 स्टार देंगे क्योंकि दोस्तों इंपॉर्टेंट है। तो आप सब दोस्तों चैनल पे नए होंगे, चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। दोस्तों आपका Examroad अब लगातार आपका वीडियो प्रोवाइड करेगा हर एक सब्जेक्ट का दोस्तों, ठीक है। तो आप अपने भाई बंधुओं को भी शेयर कर सकते हैं दोस्तों। अब आप एक बड़ा सा लाइक देके हमको बिल्कुल अपना प्यार दिखाइए। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।